जब हम ही हैं खाकी वाला और सिर पर हाथ है खादी वाले का, तो डर काहे का। शराबबंदी के नाम पर बिहार में पुलिस या फौज का आतंक जारी है। हम लगातार ऐसी खबरों से आपको लगातार रूबरू करवाते रहते हैं जहां पुलिस वाले ही शराब की तस्करी कर रहे हैं और खुद शराब पी रहे हैं। एक बार फिर से एक ऐसा ही वीडियो बड़ा तेजी से वायरल हो रहा है और ये वीडियो पूर्णिया के एक थाने का है जहां एक पुलिस वाला ही शराब पीते हुए दिख रहा है और ये वीडियो अब आग की तरफ फैल रहा है। शराब पीते वक्त किसी शख्स ने उसकी तस्वीर खींच ली और फिर सोशल मीडिया पर डाल दिया और देखते ही देखते ये पूरा वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। ये पूरा मामला डेहरी नगर थाने का है जहां पदस्थापित मुंशी धर्मेंद्र कुमार थाने के परिसर में ही शराब पीते हुए दिख रहे हैं। ये दिलचस्प वाकया है, एक तो शराब पिया जा रहा है वो भी थाने में ही, जबकि थाना शराबबंदी के नाम पर क्या कुछ बिहार में कर रहा है ये हर किसी को पता है। ये हर किसी को पता है कि जब किसी बाथरूम में कोई महिला नहाती है तब पुलिस वाला पहुंचता है और उस घर के मर्द से कहता है कि महिला को टॉवेल पहनकर बाहर निकलने बोलिए, हमको चेक करना है कि बाथरूम में शराब है या नहीं है। लेकिन अब जब खबर ये आ रही है कि थाने में ही बैठकर वहां का मुंशी जो है वो शराब पी रहा है, तो अब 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 आप क्या कहेंगे? हालांकि इसको लेकर जो एसपी हैं आशीष भारती, उन्होंने कहा है कि मुख्यालय डीएसपी राजेश कुमार इस पूरे मामले को देख रहे हैं। हालांकि डीएसपी ने इस पर कुछ भी बोलने से मना कर दिया और यह कहा कि जांच चल रही है और अगर ये मुंशी धर्मेंद्र कुमार जो है दोषी होगा तब उस पर कार्रवाई होगी। लेकिन सवाल ये उठता है कि जब कोई 200-250 दिहाड़ी मजदूरी करने वाला शख्स पकड़ाया जाता है तब तुरंत उसके बारे में मीडिया में बयान दिया जाता है। तब जब कोई बिहार का लड़का दूर किसी राज्य में इंजीनियर की नौकरी करता है, बिहार आकर दोस्तों के साथ पार्टी करता है, तब उन तमाम दोस्तों को जो है उनके हाथों में रस्सी रस्सी बांधकर अपराधी जैसा व्यवहार किया जाता है। लेकिन जब थाने के अंदर बैठकर एक मुंशी शराब पीता हुआ दिखता है, वीडियो वायरल होता है, तब कहते हैं कि हम अभी मीडिया में जानकारी नहीं देंगे, वक्त आने पर इसकी जानकारी दी जाएगी, जो साफ तौर पे बताता है कि कैसे पुलिस के अंदर या जो पुलिस के आसपास के लोग हैं, शकधारी पार्टी के लोग हैं और कोई आम आदमी है, उसके साथ शराबबंदी के नाम पर कैसे अलग-अलग तरीके से व्यवहार किया जा रहा है। इसके पहले भी हम हमने आपको एक खबर बताई थी जहां बताया था कि कैसे दो पुलिस वाला जो है वो एक बुलेट की गाड़ी से 24 लीटर देसी शराब विदेशी शराब के साथ बरामद हुआ था। और उस वक्त जो जब वो पुलिस एक थाने के दौरान जब वाहन चेकिंग हो रही थी और वो दो पुलिस वाला वहां पहुंचता है तो वो भागने लगता है, फिर पुलिस वाले पकड़ते हैं और जब उसका नाम पूछा जाता है, जब नाम बताता है तब ये पता चलता है कि वो पुलिस वाला है और अब तक वो 100 बार से ज्यादा शराब की तस्करी कर चुका है। हालांकि उसे सस्पेंड कर दिया गया, लेकिन यह किसी को पता है कि सस्पेंशन के नाम पर क्या खेल चलता है। कुछ दिनों के लिए सस्पेंड कर दिया जाता है और जब मामला थमता है तो फिर से उसे उसी पद पर बहाल कर दिया जाता है। इसके अलावा गोपालगंज का वो वीडियो आप नहीं भूल सकते हैं जहां एएसआई खुद शराब पीकर एक महिला को पकड़ने गए थे शराब के आरोप में, और वो महिला के साथ बदसलूकी करते हुए दिखते हैं, हाथापाई करते हुए दिखते हैं, और उनके पास, उनके साथ जो है कोई भी महिला पुलिसकर्मी नहीं रहती है। तो अब देखना दिलचस्प होगा ये जो पूरा मसला पूर्णिया का है, जहां एक थाने में मुंशी धर्मेंद्र कुमार शराब पीता हुआ दिख रहा है। हालांकि हम इस वीडियो की पुष्टि नहीं करते हैं, लेकिन बताया जा रहा है कि ये डेहरी थाना का है और थाने में ही शराब पिया जा रहा है। दिलचस्प वाकया ये है। तो क्या थाने वाले को इसका पता नहीं था? क्या थानेदार साहब को पता नहीं था? क्या कार्रवाई अगर होगी तो सिर्फ धर्मेंद्र कुमार पर होगी जो वहां का मुंशी है? एक शख्स का वीडियो तो वायरल हुआ है, तस्वीरें वायरल हुई हैं, लेकिन क्या वहां सिर्फ मुंशी ही शराब पीता था? क्या वहां के थानेदार शराब नहीं पीते थे? क्या इस मामले में वाकई डीएसपी जो है वो निष्पक्ष तरीके से जांच कर पाएंगे? क्या बिना थानेदार के सल, के बिना कहे या उनके बिना जान, जानकारी के ये लोग शराब वहां पी रहे थे? इन सारे मसलों की जांच होनी चाहिए। हालांकि जांच को लेकर क्या कुछ होगा ये हमें भी पता है और आपको भी पता है कि शराबबंदी के नाम पर बिहार में क्या कुछ चल रहा है। लेकिन सीएम नीतीश ये कहेंगे कि हमारी सरकार न किसी को बचाती है न किसी को फंसाती है, और चाहे कुछ भी हो जाए हम शराबबंदी के फैसले को वापस नहीं लेंगे, और ये बिल्कुल सफल है। तो अब देखने वाली बात होगी जब डीएसपी साहब ने खुद कहा है कि जैसे ही इसकी जानकारी होगी तो मीडिया में बताया जाएगा। इसको लेकर जैसे ही कुछ अपडेट आएगा तो हम उसे आपको इत्तला करेंगे। आप देखते रहे जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।